नमस्कार बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में लिंग पढ़ेंगे, जिन शब्दों से स्त्री या पुरुष जाती का बोध होता है, उसे लिंग कहते हैं, लिंग दो प्रकार के होते हैं, पूलिंग और स्त्री लिंग पुलिंग जिन शब्दों से पुरुष जाती का बोध हो, वे पुलिंग कहलाते हैं, जैसे लड़का, दादा, शेर जिन शब्दों से स्त्री जाती का बोध हो, वे शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे लड़की, दादी, शेर नी आएए अब इन चित्रों को देखें लड़का लड़की, शेर शेरनी, पिता माता, दादा दादी, राजा रानी, मोर मोरनी आएए अब हम कुछ और पुलिंग और स्त्रिल्म चब्दों को देखें नाना, नानी, चाचा, चाची, बकरा, बकरी, चीटा, चीटी, मामा, मामी, बेटा, बेटी, हिरन, हिरनी, काका, काकी, आदी शब्द कुछ ऐसे शब्द भी हैं जिनके लिंग नहीं वदलते जैसे डॉक्टर, प्रधान मंत्री, राश्ट्रपती, आदी आशा है बच्चों, आपको लिंक किसे कहते हैं समझ में आ गया होगा खन्यवाद